महाराष्ट्र सरकार में मची उथल पुथल के बीच में शिवसेना के सांसद Sanjay raut को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। शिवसेना के सांसद Sanjay raut को लेकर आप सबको पता ही होगा, पिछले कुछ टाइम से लगातार इनके द्वारा कुछ न कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिए जा रहे थे या कुछ न कुछ ऐसे काम किए जा रहे थे जिसकी वजह से कहीं ना कहीं से शिवसेना को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें उठानी पड़ रही थी। मतलब कि महाराष्ट्र में उद्धव thackeray की मुश्किलें जो है लगातार बढ़ रही थी। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आखिरकार महाराष्ट्र सरकार जो कि आज एक बहुत ही बड़े संकट से घिरी हुई है और उनका सरकार गिरने की तक की नौबत आ चुकी है। महाराष्ट्र के सीएम उद्धव thackeray ने तो हार भी मान ली है और उन्होंने बोल भी दिया कि वो जो है अपने पद से इस्तीफा देने के लिए रेडी हैं, बस कोई शिवसेना कि वही शिवसैनिक आके उनके सामने से बोल दे कि वो जो है उनका इस्तीफा चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा बात सवाल जो उठता है कि आखिरकार इसमें शिव Sanjay raut का नाम कहाँ से आता है। Sanjay raut का नाम एक बार फिर से लिया गया है, वो भी एकनाथ शिंदे के द्वारा। ये सरकार जो, ये, ये सरकार जो आज स्थिर हुई है, इसके पीछे के कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े रीजन है Sanjay raut, क्योंकि एकनाथ शिंदे ने भी बोला है कि Sanjay raut का जो बढ़ता कद था, जो Sanjay raut लगातार बार-बार, आ, हर एक चीज़ में हस्तक्षेप करते थे, उसको लेकर एकनाथ शिंदे जो है वो खुश नहीं थे। और जो दूसरा रीजन है पब्लिक के सामने आ रहा है वो है आदित्य thackeray. Aditya thackeray का जो ब-, कद बढ़ रहा था पार्टी में, इसको लेकर भी एकनाथ शिंदे खुश नहीं थे, जिसकी वजह से एकनाथ शिंदे ने इतना बड़ा कदम उठाया। ऐसा आरोप सिर्फ और सिर्फ एक न-, एकनाथ शिंदे के द्वारा नहीं लगाया जा रहा है, बल्कि नारायण राणे के द्वारा भी सेम आरोप लगाया जा रहा है और वो ये आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ Sanjay raut की वजह से ये सब चीज़ें हो रही है। ये सारा का सारा गेम प्लान जो है वो Sanjay raut के द्वारा के, के, खेला गया है। और इसको लेकर एकनाथ शिंदे ने इससे पहले भी बोला था कि जो महाराष्ट्र के सीएम उद्धव thackeray हैं उनको जो है Sanjay raut पूरी तरह से ले डूबेंगे, और ऐसा ही कुछ अभी देखने को मिल रहा है। मतलब कि नारायण राणे एक बार फिर से आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि ये जो, जो चीज़ें हुई है वो सब कुछ सिर्फ और सिर्फ Sanjay raut की वजह से हुई है। वहीं दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे के द्वारा भी Sanjay raut को लेकर सवाल उठाए गए हैं, जो कि दोनों लोगों के द्वारा आरोप लगाया जा रहा है कि एक तो Sanjay raut लगातार हर एक विधायक के काम में हस्तक्षेप करते थे और उनका जो लगातार कद बढ़ रहा था, इसको लेकर एकनाथ शिंदे काफी ज्यादा नाराज हैं। और साथ में ही आदित्य thackeray का भी जो कद पार्टी में बढ़ रहा था, इसको लेकर भी वो नाराज थे, जिसकी वजह से उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया। तो कहीं ना कहीं से एक बहुत बड़ा रीजन जो सामने आ रहा है इस सरकार में जो अस्थिरता पा-, पैदा हुई है, उसके पीछे Sanjay raut और आदित्य thackeray का नाम सामने आ रहा है। देखते हैं आने वाले टाइम पे वायदा में क्या होता है, लेकिन इस टाइम महाराष्ट्र के सीएम बहुत ही बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं और उन्होंने तो अभी हार भी मान ली है कि वो सीएम पद से इस्तीफा देने के लिए रेडी हैं और वर्षा भवन को भी उन्होंने छोड़ दिया है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।